मोदी जी तो कुछ भी कह देते हैं, उनकी तो कोई बातें नहीं है। वो शाम को क्या कहते हैं, सुबह क्या कहते हैं, कोई भरोसा नहीं रहता है। वो सवेरे कह देते हैं कि CONGRESS ने जो है मुसलमानों को कुछ नहीं दिया, मुसलमानों को उपयोग किया। और दोपहर को कह देता अगर CONGRESS को वोट दोगे तो सब कुछ ये मुसलमान को दे देंगे। तो कभी मंगलसूत्र, कभी कुछ। तो ये प्रधानमंत्री जी जो है, इनके बात की कोई गारंटी नहीं है, कोई भरोसा नहीं है, केवल झूठ भर की गारंटी है।
सर से जानते हैं कि जो चुनाव आयोग पे छठे चरण का कल चुनाव होने वाला है, बिहार में भी होने वाला है, वैशाली में होने वाला है और दिल्ली में होने वाला है। तो सर क्या लगता है जो लास्ट टाइम में लास्ट पे एंट्री होती है चुनाव आयोग की, जिस पे सवाल या निशान खड़े होते हैं, उन पे लगाया जाता है कि जो फॉर्म सेवेंटी सी का एक मुद्दा आया है, जिस पे आप पहले शॉर्ट में बताइए उसके बारे में।
देखिए, फॉर्म सेवनटीन को समझने के लिए जो है उसके पृष्ठभूमि में जाना होगा। इलेक्शन कमीशन जो प्रजातांत्रिक व्यवस्था में चुनाव कराने की प्रणाली है, वो सबसे निष्पक्ष हुआ करती थी और इसकी निष्पक्षता के प्रति सरकार की नीयत ठीक नहीं है। और इसमें सवाल उसी दिन से खड़ा हो गया था जिस दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कानून में परिवर्तन करके चुनाव आयुक्त के चयन में उन्होंने चीफ जस्टिस को हटा करके और एक राजनीतिक व्यक्ति को नॉमिनेट किया था। उसी दिन से सवाल खड़ा हो गया था कि इस इलेक्शन कमीशन की निष्पक्षता कैसे रहेगी। और जब उसके जो अधिकार थे, जो उसके निष्पक्षता थी, जो उसकी निर्भीकता थी, उसको सरकार ने सब ख़त्म कर दिया। अब जब सरकार ने ख़त्म कर दिया तो सरकार के अधीन हो करके इलेक्शन कमीशन काम कर रहा है। और वही कारण है कि आज जो सेवेंटीन का फार्म है, वो फार्म में, में जो पहली इकाई हमारी होती है, जब चुनाव होता है पोलिंग बूथ पे, तो पोलिंग बूथ पे चुनाव के बाद अधिकारियों द्वारा पूरी जानकारी फार्मा में दी जाती है एजेंटों को कि इतने वोट पड़े, इतने महिलाओं के पड़े, इतने पुरुषों के पड़े, इतने दूसरे के पड़े। तो ये सारी जानकारी होती, वहीं से विश्वास पैदा हो जाता है प्राथमिक इकाई से कि नहीं, जो हमारे पोलिंग बूथ में चुनाव हुआ है वो सही तरीके से हुआ है और अधिकारियों की इसमें कोई बदनीयती नहीं है, सारी जानकारी हमको दिया है। ये शोर हो जाता था। और प्रजातंत्र में निश्चित रूप से जितना कानून का महत्व है, उससे ज़्यादा कहीं महत्व है कि उस कानून के प्रति, उस अधिकारी के प्रति, उस संस्था के प्रति हमारी विश्वसनीयता मजबूत रहे। क्योंकि इस प्रजातंत्र में 140 करोड़ लोगों का विश्वास भी कोई चीज़ होती है, उनके विश्वास को बनाए रखना ये भी ज़रूरी होता है, जो इससे ज़ाहिर नहीं होता है, क्योंकि आंकड़े जो है ए, कुछ दे दिए जाते हैं, जारी कर दिए जाते हैं। अब ये बताइए इलेक्शन कमीशन कि वो आंकड़े किस आधार पर आपने जारी किया? जब आपके पास अधिकृत जानकारी नहीं थी तो कैसे आपने कर दिया, किसके कहने पे कर दिया? जब अधिकृत जानकारी थी तभी आंकड़ा प्रसारित करना चाहिए, लेकिन वो आंकड़ा प्रसारित कर दे और उसके एक हफ्ते बाद, ये भी नहीं कि माने एक घंटे दो घंटे बाद करें, इसके एक हफ्ते बाद अब जारी कर रहे हैं कि सात परसेंट ज़्यादा बता रहे हैं कि माने इतने में परसेंट वोटिंग पड़ी है। तो इससे निश्चित रूप से जाहिर होता है, संदेह पैदा होता है, प्रश्न पैदा होता है कि जो हमारे चुनाव की पद्धति है, जो हमारी चुनाव की संस्था है, उसके प्रति लोगों का विश्वास कमज़ोर हुआ है, विश्वास टूटा है। आज उस विश्वास की सबसे कमी है।
आप कह रहे हैं कि जो चुनाव आयोग है वो एक साइडेड है या फिर किसी पॉलिटिकल एंगल से जुड़ा हुआ है या फिर इसका सपोर्ट करता है। चुनाव आयोग पर बहुत सारे जो सवाल थे उसके हम हिस्ट्री देखें, पास्ट में जाएँ तो चुनाव आयोग जो पहले था तो प्राइम मिनिस्टर मोदी का कल एक इंटरव्यू था, उन्होंने जो एक INDIA टीवी अपना एक साक्षात्कार दिया है, उनका एक कहना था कि चुनाव आयोग पहले से और ज़्यादा निष्पक्ष इसलिए हुआ है कि जो राजीव गांधी थे, जो फर्स्ट टाइम उन्होंने जब वोटिंग चुनाव लड़ रहे थे तो उस समय जब इंदिरा गांधी की डेथ हुई थी उस टाइम में चुनाव आयोग ने चौदह दिन के लिए डिले कर दिया था, बिना किसी परमिशन से उन्होंने किया था। तो उस समय क्या चुनाव आयोग किसी के फेवर में काम कर रहा था? अगर बात सवाल यही भी निशान उठाते हैं कि संसद में सब लोग बोलते हैं कि चाहे चुनाव आयोग पार्टी के लिए काम करता है या किसी पॉलिटिकल एंगल के लिए काम करता है, लेकिन चुनाव आयोग अगर पॉलिटिकल एंगल के लिए काम करता है, जितने भी चुनाव आयोग से अब रिटायर्ड होते हैं या फिर निकलते हैं वो भी सांसद अब नहीं बनते हैं, जो कि पहले कोई ना PARLIAMENT मेंबर बनते थे या फिर कोई भी सांसद बनते थे।
ये देखिए, जो राजीव गांधी का उदाहरण दे रहे हैं, जो भी इलेक्शन कमीशन ने किया तो इलेक्शन कमीशन ने अपने पावर से नहीं किया, जो हमारा संविधान है और संविधान में जो प्रावधान है, संविधान में सारे प्रावधान है कि देश में किस तरह की क्राइसिस पैदा होगी, अचानक कोई ऐसी परिस्थिति आएगी, उस समय हमारे संविधान के तहत किस तरह का रास्ता हम अख्तियार करेंगे, वो हमारे संविधान में है। और जो भी हुआ था संवैधानिक तरीके से हुआ था। और हम कहते हैं कि चोरी करना एक अलग बात है और चोर के प्रति विश्वास पैदा होना या अविश्वास पैदा होना एक अलग बात है। जिस तरह से इसमें एक पद्धति अपनाई गई है सरकार के द्वारा, इसलिए लगता है कि माने इसमें निष्पक्षता के प्रति प्रश्न पैदा होता है, प्रश्न खड़ा होता है, ये हमारा कहने का मतलब है। और सारे जो है तो मोदी जी तो कुछ भी कह देते हैं, उनकी तो कोई बातें नहीं है। वो शाम को क्या कहते हैं, सुबह क्या कहते हैं, कोई भरोसा नहीं रहता है। वो सवेरे कह देते हैं कि CONGRESS ने जो है मुसलमानों को कुछ नहीं दिया, मुसलमानों को उपयोग किया, और दोपहर को कह देता अगर CONGRESS को वोट दोगे तो सब कुछ ये मुसलमान को दे देंगे।
तो कभी मंगलसूत्र, कभी कुछ। तो ये प्रधानमंत्री जी जो है, इनके बात की कोई गारंटी नहीं है, कोई भरोसा नहीं है, केवल झूठ भर की गारंटी है।
आपने बोला कि चुनाव आयोग ये करा, चुनाव आयोग से एक की तरफ से ये दलील दी गई है कि अगर हम पार्टी को ये आंकड़ा जारी करते, पार्टी को इन्फॉर्मेशन देते हैं, तो हमें नहीं लगता कि हमें ये रिलीज करना चाहिए, ये बाहर लोगों को तो पहुंचाना चाहिए जिससे भ्रामक हो, क्योंकि दो जो चरण के चुनाव हुए थे उसमें ये आंकड़ा दिया गया था, इससे कहीं ना कहीं एक अलग इम्पैक्ट पड़ता है जो कि चुनाव आयोग ऐसा करना नहीं चाहता है।
इसमें क्या है, चुनाव आयोग थोड़ी बता रहा है कि किस पार्टी को कितना वोट मिला है कि क्या, जिससे माने भ्रामक स्थिति पैदा होगी। वो तो सीधे सीधे उसको जानकारी देना कि कितने वोट पड़े हैं। अब ये कौन सी छिपाने की बात है, जब जनता ने वोट डाल दिया है तब तो जाहिर हो गया कि माने कितने परसेंट वोट पड़ा है मशीन में, उसमें कौन सी भ्रामक स्थिति पैदा हो जाएगी। ये तो केवल कहने की बातें हैं, जवाबदारी से भागने की बात है।
आ, ये थे हमारे कुछ सवाल और आइए उनसे जानते हैं कि आपको क्या लगता है कि एक तरफा चुनाव आयोग जा, जाता हुआ दिख रहा है?
नहीं, एक तरफा का सवाल नहीं है, लेकिन जो इस देश के 140 करोड़ लोगों का जो विश्वास है, जो हमारे चुनाव कमिश्नर के प्रति, चुनाव प्रणाली के प्रति, चुनाव व्यवस्था के प्रति जो उनका विश्वास होना चाहिए था, निश्चित रूप से वो विश्वास कमज़ोर हुआ है, वो विश्वास टूटा है। उस विश्वास को मजबूत करना भी संस्थाओं का दायित्व है, जो नहीं कर पा रहे हैं।
चुनाव आयोग की जो तरफ से आप सवाल उठाए जा रहे हैं या फिर जो लोग इसके लिए पिटीशन जारी कर रहे हैं, उनका कहना है कि चुनाव आयोग का 2014 के बाद ही हर टाइम सवाल के घेरों में रहा है, क्योंकि पहले चुनाव आयोग निष्पक्ष नहीं था, अब जब निष्पक्ष हुआ है इसलिए चुनाव आयोग को हमेशा कटघरे में खड़ा किया जाता है और उस पर आरोप लगाया जाता है।
नहीं, सवाल एक उल्टी बात सरकार या मोदी जी करते हैं, उल्टी बात करते हैं कि जब माने पक्षपाती था तब सवाल नहीं उठते थे। सवाल कब उठते हैं? सवाल तब उठते हैं जब निष्पक्षता माने प्रभावित होती है और विश्वास कमज़ोर होता है, आस्था कमज़ोर होता है, तब जा कर के प्रश्न पैदा होते हैं, सवाल उठते हैं। और जब कुछ नहीं रहता तब सवाल नहीं उठते। जब अच्छा काम हो रहा है, न्याय की प्रक्रिया के तहत हो रहा है, तब सवाल थोड़ी उठता है। सवाल तो जब गलत होता है तभी ज़्यादा उठते हैं।